हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब। हमने स्टार्ट किया था b pharmacy second semester human anatomy and physiology में unit number three urinary system. Urinary system के लेक्चर्स में हमने कवर किया था इसकी एनाटॉमी, इसके function, physiology of urine formation, micturition reflex. आज का जो आपका टॉपिक है वो टॉपिक है आपका this one, role of kidney in acid base balance. Okay, तो kidney का क्या रोल है acid base balance में, आज का आपका टॉपिक है role of kidney in acid base balance. Next lecture जो है आर ए एस, ये मैंने पहले ही कवर कर रखा है, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। And final lecture disorder of kidney, ये बहुत जल्द आएगा। तो चलो शुरू करते हैं role of kidney in acid base balance. तो देखो, टॉपिक का नाम है role of kidney in acid base balance. नाम से आपको पता लग रहा होगा कि हमारी kidney जो है एसिड और बेस के बैलेंस को मेंटेन करके रखती है। एसिड के और बेस के बैलेंस को हमारी kidney जो है मेंटेन करके रखती है। जब मैंने आपको kidney की एनाटॉमी और physiology पढ़ाई थी तो वहां पर ये फंक्शन मैंने आपको बताया था कि हमारी kidney जो है acid base के बैलेंस को मेंटेन करके रखती है। ठीक है, तो आज के इस लेक्चर में हम डिटेल स्टडी करेंगे कि हमारी kidney जो है acid base के बैलेंस को कैसे कैसे जो है मेंटेन करके रखती है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि लास्ट कुछ लेक्चर में मैंने आपको नेफ्रॉन पढ़ाया था। ठीक है, इस तरह से मैंने आपको नेफ्रॉन पढ़ाया था, नेफ्रॉन की स्ट्रक्चर मैंने आपको पढ़ाई थी। ठीक है, यहाँ पर कलेक्टिंग डक्ट थी। तो यहाँ पर मैंने आपको बोला था कि this one is glomerulus filtration site, this one is Bowman's capsule, और यहाँ पर जो सेल्स थी वो थी पीसीटी की, प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल की। अब यहाँ पर जो सेल्स थी प्रोक्सिमलेटेड कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल की, उसमें क्या होता था, मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन होता था। अगर आपको लास्ट लेक्चर याद है तो ध्यान से सुनिए, नहीं याद है तो भी ध्यान से सुनिए कि पीसीटी जो सेल होती है नेफ्रॉन में, नेफ्रॉन क्या होता है, हमारी kidney की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट। अब उस नेफ्रॉन में जो पीसीटी सेल होती है, प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, इस सेल में मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन होता था। मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन लगभग लगभग 70 से 80 परसेंट, सेवेंटी टू एटी परसेंट इलेक्ट्रोलाइट जो है यहाँ पर रीअब्जॉर्ब हो जाते थे पीसीटी की सेल में। PCT has major role in absorption. ठीक है, अब पीसीटी की सेल को मैं ओपन करके देखता हूं। जब पीसीटी की सेल में इतना एब्जॉर्प्शन हो रहा है तो पीसीटी की सेल को इस तरह से ओपन करके देखता हूं। तो यहाँ पर देखिए, ये मैंने पीसीटी की सेल बना रखी है इस तरह से, दिस वन इज पीसीटी की सेल। ओके, अब पीसीटी की सेल के बाहर है ल्यूमन, और ल्यूमन में है हमारा S C O three minus.
अब ये S C O three minus जो है H प्लस के साथ रिएक्ट कर देगा, क्योंकि हमारे ल्यूमन में H प्लस प्रेजेंट है, तो S C O three minus और H प्लस दोनों रिएक्ट करके बनाएंगे H टू सी ओ थ्री। क्या बनाएंगे? H two C O three. I repeat, हमारी ल्यूमेन में था S C O three minus और वहीं कहीं घूम रहा था H प्लस। हमारे ल्यूमेन में था S C O three minus और वहीं कहीं घूम रहा था H प्लस, तो दोनों आपस में जुड़ गए और जुड़ के इन्होंने बनाया एच टू सी ओ थ्री। और ये एच टू सी ओ थ्री जो है वापस टूट गया, और टूटा कैसे? सी ओ टू एच टू ओ में। आप देख सकते हैं H two C H two C और ओ टू और ओ थ्री, तो एच टू सी ओ थ्री। देखिए अब अगर मैं इसको तोड़ के लिखूं तो मैं ऐसा लिख सकता हूं C O two plus H two O, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूं, यहाँ पर देखिए दो हाइड्रोजन, ये दो हाइड्रोजन, यहाँ पर देखिए तीन ऑक्सीजन, तो ये एक ऑक्सीजन और ये दो ऑक्सीजन, यहाँ पर एक कार्बन तो एक कार्बन, तो एच टू सी ओ थ्री को आप ऐसे लिख सकते हो C O two plus H two O. अब ये C O two H two O में से जो सी ओ टू है हमारी पी सी टी सेल के अंदर जाती है, और हमारी पीसीटी सेल के अंदर पहले से ही वाटर प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पर ध्यान रखना कि ल्यूमन में होता है S C O three minus, ये S C O three minus जो है एच प्लस से रिएक्ट करता है, ये रिएक्ट करके बनाता है एच टू सी ओ थ्री। ये एच टू सी ओ थ्री जो है डिसोसिएट होता है सी ओ टू और एच टू ओ में। यहाँ से सी ओ टू जो है पीसीटी की सेल्स में जाती है और पीसीटी की सेल्स में पहले से ही पानी प्रेजेंट होता है। तो सी ओ टू जब पीसीटी की सेल में जाती है और वहां पर पहले से ही पानी प्रेजेंट होता है, तो in the presence of carbonic anhydrase, कौन सा enzyme? Carbonic anhydrase. I repeat, carbonic, carbonic anhydrase की प्रेजेंस में ये रिएक्शन होती है और यहां पर बनता है एच टू सी ओ थ्री। फर्दर ये एच टू सी ओ थ्री किसमें टूटेगा? H plus S C O three minus. आप यहां से उल्टा चलिए, देखिए C O two H two O यहां तक बना, अब यहां से सी ओ टू अंदर गया तो C O two H two O से यहां बना एच टू सी ओ थ्री बन गया। फिर उल्टा चलिए S C O three minus H plus, ये बन गया यहाँ पर S C O three minus H plus. तो इधर आपको सीधा चलना है ल्यूमेन में, और जब सी ओ टू पीसीटी की सेल में जाएगा तो आपको उल्टा चलना है। C O two H two O करके आपको एच टू सी ओ थ्री बनाना है, फिर एच टू सी ओ थ्री को आपको S C O three minus H plus बनाना है। यहाँ पे देखिए एच प्लस और एस सी ओ थ्री माइनस, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए कि ये एच प्लस जो है बाहर आएगा, और एच प्लस अगर बाहर आया, कोई पॉजिटिव चार्ज बाहर आया, तो उसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पर सोडियम चैनल से सोडियम जो है अंदर आएगा, एक पॉजिटिव चार्ज अंदर आएगा अगर एक पॉजिटिव चार्ज बाहर जा रहा है तो। तो यहाँ पर एच प्लस बाहर जा रहा है तो अंदर आएगा सोडियम प्लस।
ओके, और साथ में यहाँ बना S C O three minus, और ये S C O three minus जाएगा बाहर, S C O three minus इस तरह से आपको बाहर दिख रहा है। और अगर यहाँ पे बैलेंस करने की बात है तो सी एल माइनस आता है बैलेंस करने, क्लोराइड शिफ्ट कहते हैं हम इसे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बनाया ल्यूमन में S C O three minus पहले से था, S C O three minus को एच प्लस से जोड़ा, बना H two C O three, H two C O three को जब तोड़ा तो बोला C O two H two O. अब ये सी ओ टू जो है पीसीटी की सेल में गया, वहां पे पहले से पानी था, तो C O two H two O मिलके बना H two C O three, H two C O three वापस टूटा S C O three minus, उल्टा कर देना है पीसीटी की सेल में यहाँ तक, ठीक है। और जैसे ही S C O three minus H plus बना, ये S C O three minus बाहर गया, ये एच प्लस बाहर गया। अगर कोई पॉजिटिव चार्ज बाहर जा रहा है तो उसको मेंटेन करने के लिए सोडियम आएगा। तो ये तो ही पीसीटी की सेल में। इस तरह से जो है kidney जो है हमारे एसिड और बेस के बैलेंस को मेंटेन करके रखती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर एक पॉजिटिव चार्ज बाहर जाता है तो एक पॉजिटिव चार्ज उसके बदले अंदर भी आता है, तो एसिडिटी जो है मेंटेन रहती है। दूसरी सेल होती है इंटरकैलेटेड सेल, इसमें भी सेम है, C O two H two O, H two C O three H plus S C O three minus. और जब ये S C O three minus बाहर ब्लड में आता है तो ब्लड से क्लोराइड अंदर आता है, और इसी को हम कहते हैं क्लोराइड शिफ्ट। अगर आपको दो नंबर में पूछे कि क्लोराइड शिफ्ट क्या होता है तो आप बोलना जब S C O three minus cell से बाहर आता है तो ब्लड में से क्लोराइड जो है उस सेल के अंदर वापस जाता है, इंटरकैलेटेड सेल बोल लो या ऊपर पीसीटी की सेल बोल लो। तो इस शिफ्टिंग को हम कहते हैं क्लोराइड शिफ्ट। ओके, और यहाँ पर आप देखिए अगर H प्लस बाहर आ रहा है तो यहाँ पर K प्लस जो है अंदर जा रहा है, तो यहाँ पर अगर कोई पॉजिटिव चार्ज बाहर आएगा तो कोई पॉजिटिव चार्ज अंदर जाएगा। इस तरह से हमारी kidney जो है acid base balance को मेंटेन करके रखती है। तो मैंने आपको पीसीटी का एग्जांपल क्यों दिया, क्योंकि पीसीटी बोले तो प्रोक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, जिसमें मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन होता है सेवेंटी टू एट्टी परसेंट। ओके, तो ये था आज का आपका लेक्चर। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। इसको आप थ्योरी में लिख सकते हो कि in lumen S C O three minus react with H plus to form H two C O three. Now this H two C O three dissociate into C O two and H two O. This C O two goes into P C T cell, and in the P C T cell there are already availability of water. This C O two now react with water in the presence of carbonic anhydrase. It convert into H two C O three. Now further this H two C O three is dissociate into H plus S C O three minus. This H plus, uh, goes outside into the lumen, and so to maintain the positivity of charge, sodium channel open and transfer of sodium channel inside the P C T cell. Here S C O three minus is goes into interstitium space, and to maintain this negative charge in the P C T, chloride channel open and chloride shift takes place. Chloride moves in the P C T cell. So that's all about the role of kidney in acid base balance. इस तरह से आपको लिखना है। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। अगर आपको किसी और टॉपिक से रिलेटेड डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको NOTES की रिक्वायरमेंट है तो आप TELEGRAM ज्वाइन कर सकते हैं। TELEGRAM की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, और अगर लिंक ओपन नहीं होती है तो आप TELEGRAM पे जाकर सर्च कर सकते हैं depth of biology dot com. Have a nice day. Thank you.